तो दोस्तों, आज हम बनाएंगे बिना लहसुन प्याज आलू और टमाटर की एकदम चटपटी सी सब्जी। इसे बनाने का तरीका जितना आसान है ना, खाने में ये उतनी ही स्वादिष्ट है। भंडारे वाले आलू का टेस्ट आता है। पूरी पराठे किसी भी चीज़ के साथ आप इसे खा सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले एक मसाला तैयार करेंगे। तो मिक्सर जार में हम ले रहे हैं एक छोटा चम्मच जीरा, दो छोटा चम्मच साबुत धनिया और आधा छोटा चम्मच सौंफ। तीनों का फ्लेवर आलू की सब्जी में बहुत अच्छा आता है। भंडारे वाले इसे ज़रूर डालते हैं। दो हमने हरी मिर्च ली है और एक इंच अदरक के टुकड़े। थोड़ा सा इसमें हरा धनिया डालेंगे और इन सभी मसालों को दरदरा पीस लेंगे। देखिए इस तरह से इन मसालों को हमने एक बाउल में निकाल ली है। अब मैंने गैस पर कढ़ाई रखी है, इसमें हम डाल रहे हैं दो टेबलस्पून तेल। तेल गरम हो जाने पर इसमें हम डालेंगे एक तेज़पत्ता, एक बड़ी इलायची, दो लौंग और चार से पाँच काली मिर्च। बड़ी इलायची को मैंने तोड़कर ले ली है। इनको कुछ सेकेंड भून लेंगे ताकि मसालों का फ्लेवर ऑयल में आ जाए। और अब हम ये मसाले डाल देंगे जो हमने दरदरा पीस कर रखी थी। इनको भी हम कुछ सेकेंड भून लेंगे जिससे इनका कच्चा फ्लेवर निकल जाए। एक मिनट बाद देखिए इनका कलर हल्का ब्राउन हो गया है। तो इसमें हम डाल देंगे टमाटर। दो टमाटर को मैंने कट करके डाला है। टमाटर थोड़े बड़े साइज में काटिएगा। कटे हुए टमाटर सब्जी में बहुत बढ़िया लगते हैं। टमाटर के साथ ही साथ मैंने एक छोटा चम्मच नमक डाला है। इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब सब्जी में बढ़िया सा रंगत आए तो मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच हल्दी और एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे सब्जी तीखी नहीं होती है, पर सब्जी में बहुत बढ़िया लाल रंग आ जाता है। आधा चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है और आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक मिनट तक भून लेंगे। और अब मसाले जले नहीं तो यहाँ मैं डाल रही हूँ आधा कप पानी। यहाँ पर पानी डालने से क्या होगा, एक तो मसाले जलेंगे नहीं और दूसरे टमाटर अच्छे से गल जाएंगे। तो इनको हम कवर कर लेते हैं और चार से पाँच मिनट तक पका लेते हैं। और चार से पाँच मिनट बाद देखिए टमाटर अच्छे से गल भी गए हैं और देखिए ये अच्छे से भुन भी गए हैं। मसालों से तेल अलग हो गया है। तो अब हम इसमें कुछ और मसाले ऐड करेंगे। तो मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर। हलवाई इसे ज़रूर डालते हैं, इससे सब्जी में एक अलग सा टेस्ट आता है। एक बड़ा चम्मच मैंने कसूरी मेथी ली है क्रश करके। कसूरी मेथी डालने से सब्जी का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और एकदम खुशबूदार सब्जी बनकर हमारी तैयार होती है। साथ ही मैंने कुछ हरी मिर्चें डाली हैं, इससे सब्जी चटपटी बनती है।
अच्छे से इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और इनको एक मिनट तक पका लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे आलू। हमने यहाँ पाँच मीडियम साइज के उबले आलू ली है। आलूओं को इस तरह से हाथों से तोड़कर डालिएगा, मोटे-मोटे टुकड़े रहेंगे तभी सब्जी का टेक्सचर बढ़िया आता है। ग्रेवी पानी जैसी नहीं बनती है और सब्जी का टेस्ट भी अच्छा आता है। अब हम इन आलूओं को दो मिनट के लिए मीडियम आंच पर लगातार चलाते हुए पका लेंगे। और ये लीजिए, हमने दो मिनट तक इनको पका लिया है। और अब हम इसमें डाल रहे हैं डेढ़ कप गरम पानी। यहाँ पर आप पानी गरम करके ही डालिएगा ताकि सब्जी का कुकिंग प्रोसेस ना रुके। और पानी आप अपने पसंद के हिसाब से डालिएगा, जितना रस आपको सब्जी में चाहिए। अच्छे से इनको मिक्स कर लेंगे और अब हम इनको कवर करके चार से पाँच मिनट तक पका लेंगे। सब्जी को पकते हुए पाँच मिनट हो गया है। अब भंडारे वाला टेस्ट आए तो इसमें हम डाल रहे हैं आधा छोटा चम्मच काला नमक। काला नमक ध्यान से डालिएगा क्योंकि पहले भी हमने नमक डाला है। आधा चम्मच मैंने आमचूर पाउडर लिया है। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। और अब हम इसमें लगाएंगे एक तड़का। तो तड़का पैन में एक बड़ा चम्मच घी गरम करिए, एक चौथाई चम्मच इसमें हींग डालिए और आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। मिक्स करेंगे और सब्जी में तड़का लगा लेंगे। इससे सब्जी का टेस्ट एकदम डबल हो जाता है। दो मिनट के लिए कवर कर दीजिए, उसके बाद आप इसे सर्व करिए। और दो मिनट बाद ये लीजिए तैयार हो गई हलवाई जैसी एकदम चटपटी आलू की स्वादिष्ट सब्जी। इस सब्जी को आप गर्मा-गर्म पूरी, पराठे या चावल के साथ सर्व करिए, सभी के साथ ये बहुत टेस्टी लगती है। तो दोस्तों, रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद।